आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Oppo F25 Pro Android mobile phone में अगर आपके मोबाइल फ़ोन की जो वॉल्यूम होती है वो ऑटोमेटिक अप और डाउन होने लगती है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपकी मोबाइल फ़ोन की जो वॉल्यूम होती है वो ऑटोमेटिक कम या ज़्यादा होने लगती है तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन को ना एक बार रीस्टार्ट ज़रूर कर लेना है, ठीक है। अगला काम आपको ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन में ये ऐप होता है फाइल का, ये जो ब्लू कलर में फाइल का ऐप होता है इसे ओपन करना है, ठीक है। इस ऐप के अंदर आपको नीचे की साइड ये ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में आपको सबसे ऊपर की साइड ये सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन आपको टैप करना है, ठीक है। अब आपको है ना इस वाले पेज में नीचे की साइड ये एंड्रॉइड सिस्टम, एंड्रॉइड सिस्टम पे टैप करना है, तो आपका जो है ये वाला पेज आएगा एक, ठीक है। इस पेज में आपको स्टोरेज, स्टोरेज का ये ऑप्शन आपको टैप करना है, ठीक है। अब देखिए इस वाले पेज में आपको नीचे की साइड क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। तो आपका जो ये कैच के सामने वाला डेटा है जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए आपको ना बैक पेज पे जाना है, ठीक है। बैक पेज पे जाना है तो आपको एंड्रॉइड सिस्टम के नीचे ना यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है, ये आ, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वाला सिस्टम यूआई, इस इस पे भी आपको टैप करना है, ठीक है। आपको जो है इस वाले पेज में स्टोरेज, स्टोरेज पे टैप करना है, इसमें भी आपको नीचे क्लियर कैच पे टैप करना है, ठीक है। तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला काम आपको करना है क्या, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है, यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैं जो है सॉफ्टवेयर यहाँ पे लिख देता हूँ इस तरीके से, तो आपको नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे टैप करना है। अब आपको जो है इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम आपको करना है क्या, आपको जो है अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों यहाँ पे मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं ना, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए आप मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर ये सर्च बार पर टैप करना है, यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। तो आपको ना नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलेगा erase all data factory reset, ये वाला ऑप्शन फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है, ठीक है ना। तो आपका मोबाइल फोन आपको डायरेक्टली सेटिंग पेज में लाएगा, आपको ये इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फोन की जो वॉल्यूम ऑटोमेटिक कम या ज़्यादा होने लगती है, प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले ना दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या आप अपने फ़ोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, इससे आपके मोबाइल फ़ोन की जो volume automatic up and down होने लगती है, प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना।